इस लेक्चर में हम dicot root and monocot root की Primary Structure के बारे में पढ़ेंगे। जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है, किसी भी अंडरग्राउंड रूट में चार जोन्स पाए जाते हैं: apical meristem, elongation zone, hairy zone and maturation zone. Apical meristem की बात करें तो यह प्राइमरी ग्रोथ अर्थात लंबाई में वृद्धि के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। रूट कैप इसको सुरक्षा प्रदान करती है। इलोंगेशन जोन की बात करें तो सेल्स परमानेंट होकर इलोंगेट हो जाती हैं। हेयरी जोन की बात करें तो सेल्स डिफ्रेंशिएट हो जाती हैं, वह रूट हेयर्स निकल आते हैं। ये root hairs tiny osmotic apparatus के रूप में कार्य करते हैं। मैचुरेशन जोन की बात करें तो सेकेंडरी ग्रोथ हो रही होती है या हो चुकी होती है। यह जोन एरियल सिस्टम को सपोर्ट देकर फिक्सेशन का कार्य करता है। यह जोन केवल डाइकोट रूट्स में पाया जाता है, मोनोकोट रूट्स में इसका पूर्णतया अभाव होता है। Angiosperms प्लांट्स के टिपिकल एम्ब्रियो की बात करें तो इसमें दो मुख्य भाग होते हैं, प्लूम्यूल एंड रेडिकल। प्लूम्यूल के एपेक्स पर शूट एपिकल मेरिस्टेम उपस्थित होता है जो एरियल सिस्टम डेवलप करता है, तथा रेडिकल के एपेक्स पर रूट एपिकल मेरिस्टेम उपस्थित होता है जो प्राइमरी रूट डेवलप करता है। डाइकोट्स में यह प्राइमरी रूट टैप रूट में डेवलप हो जाती है, जबकि मोनोकोट्स में यह प्राइमरी रूट लेस डेवलप्ड या एब्सेंट हो जाती है। मोनोकोट्स में वाटर एब्जॉर्प्शन व फिक्सेशन के लिए स्टेम के आधार भाग से फाइब्रस रूट सिस्टम विकसित होता है, जो कि एडवेंटिशियस रूट सिस्टम होता है। डाइकोट रूट की Primary Structure में यदि सबसे पहले आउटलाइन स्ट्रक्चर की बात करें तो सबसे बाहर की तरफ एपिब्लेमा उपस्थित होती है, जो कि सिंगल लेयर्ड होती है। इस पर रूट हेयर्स उपस्थित होते हैं। एपिब्लेमा के ठीक नीचे सिंगल लेयर्ड एक्सोडर्मिस उपस्थित होती है, जो डाइकोट रूट्स में पैरेन्काइमेटस होती है। एक्सोडर्मिस के ठीक नीचे जर्नल कॉर्टेक्स उपस्थित होता है, जिसकी सेल्स स्फेरिकल होती हैं, अर्थात इसमें इंटरसेलुलर स्पेसेस उपस्थित होते हैं। जर्नल कॉर्टेक्स की सबसे आंतरिक लेयर एंडोडर्मिस कहलाती है। एंडोडर्मिस के ठीक नीचे पेरिसाइकल उपस्थित होता है। पेरिसाइकल के ठीक नीचे फ्लोएम व जाइलम उपस्थित होते हैं। डाइकोट रूट्स में डाइआर्च टू हेक्सार्च कंडीशन पाई जाती है, अर्थात दो से छः समूह जाइलम के होते हैं तथा दो से छः समूह ही फ्लोएम के होते हैं। डाइकोट रूट में पिथ लेस डेवलप्ड या एब्सेंट होती है। जाइलम और फ्लोएम के मध्य उपस्थित टिश्यू को कंजंक्टिव टिश्यू कहते हैं।
डाइकॉट रूट की Primary Structure में यदि सेलुलर स्ट्रक्चर की बात करें तो जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है, सबसे बाहर की तरफ एपिब्लेमा लेयर उपस्थित होती है। यह जनरल कॉर्टेक्स की आउटर मोस्ट लेयर होती है। इस पर क्यूटिकल का अभाव होता है। इस पर रूट हेयर्स उपस्थित होते हैं। एपिब्लेमा के ठीक नीचे एक्सोडर्मिस उपस्थित होती है, जो कि सिंगल लेयर स्ट्रक्चर है और यह पैरेन्काइमेटस होती है। एक्सोडर्मिस के ठीक नीचे जनरल कॉर्टेक्स की छः से सात लेयर्स उपस्थित होती हैं। इसकी सेल्स स्फेरिकल शेप्ड होती हैं, जिस कारण इनमें इंटरसेलुलर स्पेसेस उपस्थित होते हैं। जनरल कॉर्टेक्स के ठीक नीचे एंडोडर्मिस की लेयर उपस्थित होती है, जिसकी सेल्स बैरल शेप्ड या ढोलकाकार होती हैं। इन सेल्स की रेडियल वॉल्स पर सुबेरिन का जमाव होता है, जिन्हें कैस्पेरियन स्ट्रिप्स कहा। एंडोडर्मिस के ठीक नीचे पेरिसाइकिल की एक लेयर उपस्थित होती है। डाइकोट रूट्स में पेरिसाइकिल होमोजीनस व पैरेन्काइमेटस होता है। पेरिसाइकिल के ठीक नीचे जाइलम उपस्थित होता है, जो कि एक्सार्च कंडीशन में होता है, अर्थात प्रोटोजाइलम परिधि की ओर व मेटाजाइलम केंद्र की ओर रहता है। किन्हीं दो जाइलम ग्रुप्स के बीच में फ्लोएम उपस्थित होता है। फ्लोएम ग्रुप्स की संख्या जाइलम ग्रुप्स की संख्या के बराबर होती है। स्टील के केंद्र में पिथ या मेडुला उपस्थित होती है, जो लेस डेवलप्ड या एब्सेंट होती है। जाइलम व फ्लोएम के मध्य उपस्थित पैरेन्काइमेटस टिश्यू को कंजंक्टिव टिश्यू कहा जाता है। टीनोस्पोरा की बात करें तो इसकी खास बात यह है कि इसमें एरियल रूट्स पाई जाती हैं और इन एरियल रूट्स के जनरल कॉर्टेक्स भाग में क्लोरोप्लास्ट्स डेवलप हो जाते हैं। मोरस व सैलिक्स की रूट्स तथा फाइकस बेंगालेंसिस, जिसे बनियन ट्री भी कहते हैं, उसकी प्रॉप रूट्स में पेरिसाइकिल मल्टी लेयर्ड होता है। सामान्यतया एक प्लांट की रूट्स में केवल एक ही प्रकार की कंडीशन डाइआर्च या ट्राइआर्च या टेट्रार्च या पेंटार्च या हेक्सार्च पाई जाती है, परंतु कुछ डाइकॉट्स में एक ही प्लांट की रूट्स में एक से अधिक आर्किक कंडीशंस पाई जाती हैं। ऐसी रूट्स को हेटेरोआर्किक रूट्स कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एनहाइड्रा फ्लक्टेंस की रूट्स में डाइआर्च, ट्राइआर्च व टेट्रार्च तीन कंडीशंस पाई जाती हैं। मोनोकोट रूट की Primary Structure में यदि आउटलाइन स्ट्रक्चर की बात करें तो जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है, सबसे बाहर की तरफ एपिब्लेमा लेयर उपस्थित होती है, जिस पर यूनिसेलुलर रूट हेयर्स पाए जाते हैं। एपिब्लेमा के ठीक नीचे एक्सोडर्मिस की सिंगल लेयर पाई जाती है। मोनोकोट रूट्स में एक्सोडर्मिस स्क्लेरेन्काइमेटस होती है।
एक्सोडर्मिस के ठीक नीचे जर्नल कॉर्टेक्स उपस्थित होता है, जिसकी सेल्स स्फेरिकल शेप्ड होने के कारण इसमें इंटरसेलुलर स्पेसेस पाए जाते हैं। जर्नल कॉर्टेक्स की इनर मोस्ट लेयर को एंडोडर्मिस कहते हैं। एंडोडर्मिस के ठीक नीचे सिंगल लेयर्ड पेरिसाइकिल पाया जाता है। मोनोकोट रूट्स में पेरिसाइकिल होमोजीनस व पैरेन्काइमेटस होता है। पेरिसाइकिल के ठीक नीचे जाइलम उपस्थित होता है। मोनोकोट रूट में जाइलम के छः से अधिक ग्रुप्स होते हैं। इस कंडीशन को पॉलीआर्च कंडीशन कहा जाता है। किन्हीं दो जाइलम ग्रुप्स के मध्य फ्लोएम उपस्थित होता है। फ्लोएम ग्रुप्स की संख्या भी जाइलम ग्रुप्स की संख्या के बराबर ही होती है। स्टील के बिल्कुल केंद्र में पिथ या मेडुला उपस्थित होती है। मोनोकोट रूट्स में पिथ या मेडुला वेल डेवलप्ड होती है। मोनोकोट रूट की Primary Structure में यदि सेलुलर स्ट्रक्चर की बात करें तो जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है, सबसे बाहर की तरफ एपिब्लेमा लेयर उपस्थित होती है। एपिब्लेमा पर यूनिसेलुलर रूट हेयर्स पाए जाते हैं। एपिब्लेमा के ठीक नीचे एक्सोडर्मिस की सिंगल लेयर उपस्थित होती है। मोनोकोट रूट्स में एक्सोडर्मिस स्क्लेरेन्काइमेटस होती है। एक्सोडर्मिस के ठीक नीचे जर्नल कॉर्टेक्स की 8 से 10 लेयर्स उपस्थित होती हैं। जर्नल कॉर्टेक्स की सेल्स स्फेरिकल शेप्ड होने के कारण इनमें इंटरसेलुलर स्पेसेस उपस्थित होते हैं। जर्नल कॉर्टेक्स के ठीक नीचे एंडोडर्मिस की सिंगल लेयर उपस्थित होती है। एंडोडर्मल सेल्स बैरल शेप्ड या ढोलकाकार होती हैं। एंडोडर्मल सेल्स की रेडियल वॉल्स पर सुबेरिन का जमाव होता है, जिन्हें कैस्पेरियन स्ट्रिप्स कहा जाता है। एंडोडर्मिस के ठीक नीचे पेरिसाइकिल की सिंगल लेयर उपस्थित होती है। मोनोकोट रूट्स में पेरिसाइकिल होमोजीनस व पैरेन्काइमेटस होता है। पेरिसाइकिल के ठीक नीचे जाइलम के ग्रुप्स उपस्थित होते हैं। मोनोकोट रूट्स में पॉलीआर्च कंडीशन पाई जाती है, अर्थात जाइलम के छः से अधिक ग्रुप्स उपस्थित होते हैं। मोनोकोट रूट्स में एक्सार्च कंडीशन में जाइलम उपस्थित होता है। किन्हीं दो जाइलम ग्रुप्स के मध्य फ्लोएम उपस्थित होता है। फ्लोएम ग्रुप्स की संख्या जाइलम ग्रुप्स की संख्या के बराबर होती है। स्टील के केंद्र में पिथ या मेडुला उपस्थित होती है। मोनोकोट रूट्स में पिथ या मेडुला वेल डेवलप्ड होती है। जाइलम व फ्लोएम के मध्य उपस्थित पैरेन्काइमेटस टिश्यू को कंजंक्टिव टिश्यू कहा जाता है।
ऑर्किड की हाइग्रोस्कोपिक रूट्स में एपिडर्मिस व एक्सोडर्मिस के मध्य वेलामेन टिश्यू पाया जाता है और जनरल कॉर्टेक्स में एयर चैम्बर्स पाए जाते हैं जो इन रूट्स को टेंसाइल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। अब यदि हम डाइकोट रूट और मोनोकोट रूट में डिफरेंसेस देखें तो डाइकोट रूट में एक्सोडर्मिस पैरेन्काइमेटस होती है, जबकि मोनोकोट रूट में एक्सोडर्मिस स्क्लेरेन्काइमेटस होती है। डाइकोट रूट में कॉर्टेक्स बहुत छोटा भाग होता है, जबकि मोनोकोट रूट में कॉर्टेक्स काफ़ी ब्रॉड होता है। डाइकोट रूट में xylem diarch to hexarch condition में पाया जाता है, जबकि मोनोकोट रूट में जाइलम पॉलीआर्च कंडीशन में पाया जाता है। डाइकोट रूट में पिथ लेस डेवलप्ड या एब्सेंट होती है, जबकि मोनोकोट रूट्स में पिथ वेल डेवलप्ड होती है। डाइकोट रूट में सेकेंडरी ग्रोथ पाई जाती है, जबकि मोनोकोट रूट में सेकेंडरी ग्रोथ एब्सेंट होती है। डाइकोट रूट में सेकेंडरी ग्रोथ के समय कैम्बियम बनती है, जबकि मोनोकोट रूट में कैम्बियम कभी भी नहीं बनती है। एडवेंटिशियस रूट्स की बात करें तो ऐसी रूट्स जो एम्ब्रियो के रेडिकल को छोड़कर किसी अन्य भाग से विकसित होती हैं, एडवेंटिशियस रूट्स कहलाती हैं। एडवेंटिशियस रूट्स डाइकोट्स व मोनोकोट्स दोनों प्रकार के प्लांट्स में पाई जाती हैं। डाइकोट एडवेंटिशियस रूट्स की स्ट्रक्चर प्राइमरी डाइकोट रूट्स के समान होती है और मोनोकोट एडवेंटिशियस रूट्स की स्ट्रक्चर प्राइमरी मोनोकोट रूट्स के समान होती है। यदि किसी रूट में रूट हेयर्स एब्सेंट होते हैं तो उनका रूट सिस्टम लेस डेवलप्ड कहलाता है, चाहे रूट सिस्टम कितना भी ब्रांच्ड व बड़े साइज का क्यों ना हो। फॉर एग्जाम्पल आइकॉर्निया, जिसे जलकुंभी भी कहते हैं, यह एक इकोलॉजिकल अडेप्टेशन है। रूट हेयर्स की सेल वॉल में पैक्टिन पाया जाता है। यह पैक्टिन जल के साथ मिलकर एक स्टिकी सब्सटेंस बनाता है जो रूट हेयर्स को मिट्टी से चिपकाता है। इसलिए जब हम किसी प्लांट को रूट सिस्टम समेत उखाड़ते हैं तो उसकी रूट्स के साथ मिट्टी चिपकी होती है।